हेलो दोस्तों, welcome back to the channel and आज हम पढ़ने वाले हैं Economics का chapter three money and inflation. Don't worry, chapter two भी आएगा, बट मैंने सोचा पहले चैप्टर थ्री कर लेते हैं। ठीक है, इसके नोट्स हम डिस्कस करते हैं। चलो एक quick revision फटाफट से ले लेते हैं। चैप्टर बहुत मज़ेदार है, मज़ा ज़रूर से आएगा। जोश हाई रखना, ओके, जोश नहीं कम होना चाहिए। तो सबसे पहले इस चैप्टर में आता है एक कॉन्सेप्ट जिसका नाम है बार्टर सिस्टम। अब ये बार्टर सिस्टम क्या होता है, चलिए देखते हैं। A system of exchange of goods और services with goods and services, no medium of exchange like money. तो देखो, बार्टर सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर हम गुड्स और सर्विसेज को गुड्स और सर्विसेज के साथ ही एक्सचेंज कर लेते हैं। यहाँ पर पैसों जैसी तो कोई चीज़ होती ही नहीं है। जैसे कि अगर मेरे पास चावल है तो मैं जाके किसी से गेहूँ ले लूँगी, मतलब कि मुझे रोटी की ज़रूरत होगी ना, मेरे पास चावल है तो मुझे भाई रोटी भी तो खाना है, तो मैं अपने चावल को दे के वीट ले लूँगी। तो यहाँ पर मैंने अपने गुड्स को दे के गुड्स ले लिया, तो ये हो गया अपना बार्टर सिस्टम। यहाँ पर मनी की तो कोई बात आई ही नहीं। ठीक है, चलिए अब देखिए बार्टर सिस्टम के कुछ लिमिटेशंस देख लेते हैं। पहला है, एक minute, let me change the pen. Okay, पहला है problem of mutual adjustment of want. चलिए अब देख लेते हैं लिमिटेशंस। ठीक है, बार्टर सिस्टम के क्या लिमिटेशंस थे। सबसे पहला है problem of mutual adjustment of wants. अब देखो, मेरे पास है चावल, अब मैं जा रही हूँ कि भैया मुझे वीट दे दीजिए। अब वो जो भैया हैं वो बोल रहे हैं मैं तुमको वीट तो दे दूँगा लेकिन मुझे तुम्हारा चावल नहीं चाहिए। तो मैंने बोला लेकिन मेरे पास तो सिर्फ चावल है। उन्होंने बोला बट मुझे चावल नहीं चाहिए, मुझे तो घी चाहिए। मेरे पास तो है चावल, मुझे चाहिए वीट। उनके पास वीट है देने के लिए, बट उन्हें मेरा चावल नहीं चाहिए, उन्हें घी चाहिए। तो ये सबसे पहला लिमिटेशन हो गया कि यहाँ पर वांट्स का म्यूचुअल एडजस्टमेंट नहीं हो पाता था। दूसरा है डिफ़िकल्टी इन स्टोरिंग वैल्यू। अब हम जो भी बार्टर सिस्टम से एक्सचेंज करके लाते थे, जैसे कि मैंने राइस से वीट लेके आई, मैं चावल से मैं गेहूँ लेके आई, तो उसका मैंने आटा पिसवा लिया। अब उस आटे को बोलो मैं कितने सालों तक स्टोर करके रख सकती हूँ? बोलो कि पागल है क्या, सालों तक आटा स्टोर करके रखेगी? ये बिल्कुल सही बात है, हम सालों तक आटा को कैसे स्टोर करके रखेंगे? हाँ, कुछ महीनों तक भी वो नहीं हो पाएगा। सो बार्टर सिस्टम से हम जो भी चीज़ें लाते हैं उनको स्टोर करना मुश्किल हो जाता है। तीसरा क्या लिमिटेशन आया, problem of measurement of value. अब देखो, अब समझ लो मुझे मन हुआ खाने का काजू, पर मेरे पास है चावल, तो मैं गई एक किलो चावल लेके और जिसके पास काजू था उसके पास पहुंची। मैंने बोला भैया ये लो एक किलो चावल, मुझे दे दो एक किलो काजू। उसने दे दिया। उसको ये भी नहीं पता चला कि काजू तो इतना महंगा होता है और चावल तो इतना सस्ता। उसने मेरा एक किलो चावल लिया, उसने मुझे एक किलो काजू दे दिया। तो कहीं ना कहीं एक बंदा तो लॉस में चला गया ना। तो ये हो गया problem of measurement of value. मतलब कि देखो, एक और एग्जांपल देखो तो ही समझ आएगा। अब मुझे समझ लो कि दस मीटर का कपड़ा चाहिए, ओके, अब उसके लिए मुझे उसे कितना चावल देना पड़ेगा। हम्म, मैं उसको चार मीटर तो चा-, चावल नहीं दे सकती, चावल तो मीटर में नहीं होता है, तो अब मैं क्या करूँ। ठीक है चलो कोई बात नहीं, वही काजू देख लो, उसने मुझे आसानी से एक किलो का काजू दे दिया एक किलो चावल के बदले, लेकिन वो सही था नहीं था। सो ये तीसरी लिमिटेशन आ गई। तो इन्हीं सब लिमिटेशन को दूर करने के लिए आ गया पैसा, ओके, बट इसका भी इवोल्यूशन हुआ। आज के टाइम पे हमारे पास जैसा पैसा है ना, एक्चुअली में शुरू में पैसे वैसे नहीं थे। सबसे पहले हमने एनिमल्स का इस्तेमाल किया पैसों के रूप में। हम कोई भी सामान खरीदते थे, बदले में एक एनिमल दे देते थे। मुझे चाहिए भाई वही, मुझे तो गेहूं ही चाहिए, मैं तो रोटी की प्यासी हूँ, तो मैंने क्या किया, ए मुझे गेहूँ चाहिए, ये ले मेरी बकरी ले ले। तो मैंने उसको अपनी बकरी दे दी, गेहूँ ले लिया। तो भाई एनिमल ने हमारे लिए पैसों का काम किया। दूसरा है मिनरल स्टोन्स। उसके बाद है ना हमें रियलाइज़ हुआ कि नहीं भाई ये हम एनिमल्स के साथ अच्छा नहीं कर रहे, क्यों, हम खुद ही लॉस में चले जाते थे। मैंने अपना बकरी तो दे दिया उसको, लेकिन अब उसे क्या करना है, मेरी बकरी को पालना है, खिलाना है, पिलाना है। उसको पता चल गया कि मैं तो लॉस में आ गया, तो हमने इसे स्टॉप कर दिया। दूसरा हमने क्या करा, मिनरल स्टोन का इस्तेमाल करना शुरू किया। स्टोन्स का इस्तेमाल करने लगे हम, कोई भी सामान चाहिए तो लो बदले में स्टोन दे दो। भाई वही ज़माने अच्छे थे। थर्ड आया कॉइन। फिर हम कुछ टाइम के बाद कॉइन्स का इस्तेमाल करने लगे। हम सामान देते थे, बदले में हमें कॉइन मिलता था। उसके बाद मनी आया, ठीक है, उसके बाद हम मनी का इस्तेमाल करने लगे।
अब ये मनी होता क्या है तो देखो, money is that medium which is used as a means of exchange without any doubt और इन्वेस्टिगेशन रिगार्डलेस ऑफ टाइम और प्लेस। मनी एक ऐसा मीडियम है जिसे हम एक्सचेंज करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें इस पर कोई डाउट नहीं करना चाहिए, कोई इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत नहीं है। मनी एक ऐसा मीडियम है जिसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं एक्सचेंज करने के लिए, वो भी बिना किसी डाउट के या इन्वेस्टिगेशन के। अब यहाँ पर मेरा आपसे एक सवाल है, मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये जो मनी का डेफिनेशन है वो दिया किसने है। If you are a intelligent person, भाई तुमको ज़रूर से आ जाएगा, तो नीचे कमेंट में बता देना अगर आपको आता है तो। अब हम देखते हैं फंक्शंस ऑफ मनी। ये जो मनी है वो क्या-क्या काम करता है। तो सबसे पहले देखो, एक्सचेंज करने के लिए हम मनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, हम मनी को आसानी से स्टोर भी कर सकते हैं। और तीसरा, मनी के पास तो मेजर करने की भी वैल्यू है। अब, अब मैं एक किलो, क्या बोलते हैं, एक किलो काजू लेने जाऊं, एक किलो चावल से तो मुझे झापड़ मार के भगा देंगे, बोलेंगे एक किलो काजू का प्राइस पता है तेरे को, जा पहले पैसा लेके आ, ऐसा बोलेंगे वो। सो मनी के आते ही हमें पता चल गया कि भाई वैल्यू क्या होती है। चलो अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ मनी। मनी कितने टाइप्स के होते हैं? देखिए मनी इतने सारे टाइप्स के होते हैं। पहला है कमोडिटी मनी, मतलब कि हम सामान के बदले सामान देते थे, सो वो कमोडिटी मनी हो गया। हम सामान के बदले सामान दे रहे थे तो वो सामान मनी ही तो हुआ, क्योंकि उसके बदले में ही हमें सामान मिल रहा है, तो वो हो गया कमोडिटी मनी। फिर आया एनिमल मनी। हम एनिमल्स को मनी के रूप में यूज़ करते थे, बकरी दे दिया बस वीट ले लिया, एनिमल मनी। तीसरा फिर मेटल के मनी आने लगे। चौथा फिर पेपर के मनी, जैसे कि 2000 का नोट, 500 का नोट, ये सब। फिर आया प्लास्टिक मनी, अपना डेबिट कार्ड हो गया, एटीएम कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया। फिर आया बैंकिंग मनी, जैसे कि अपना यूपीआई, भीम, ओके, पेपल, वो सब। क्लियर? चलो अब देखो चैप्टर आधा ख़त्म हो गया। अब हम देखते हैं inflation क्या होता है। inflation मतलब होता है महंगाई, ओके। जब हमारे सारे सेक्टर्स में अचानक से प्राइस लेवल हाई हो जाता है, जब हमारे इकोनॉमी के सारे सेक्टर्स में अचानक से प्राइस लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, उसे हम कहते हैं inflation, ओके, यानी कि महंगाई। अब देखो ये महंगाई होती क्यों है, तो इसके ये तो हो ही नहीं रहा है, ओके छोड़ो। तो इसके तीन कारण होते हैं। डिमांड बढ़ने की वजह से महंगाई बढ़ती है, प्रोडक्शन कॉस्ट के बढ़ने से महंगाई बढ़ती है और कुछ अदर रीजंस भी है। सबसे पहले हम इसे समझते हैं। इंक्रीज इन डिमांड, समझ लो किसी प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई, जैसे कि मैं किसी कंपनी का पेन बना रही हूँ तो क्या हुआ, उसकी डिमांड बहुत बढ़ गई, तो जाहिर सी बात है कि मैं उसका प्राइस बढ़ा दूँगी ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए। हाँ, मैं बढ़ा ही दूँगी ना प्राइस, अगर मैं स्मार्ट हूँ तो। मैं क्या करूँगी, इतनी ज़्यादा डिमांड है, चलो इसका प्राइस बढ़ा देते हैं। प्राइस बढ़ा दिया मतलब inflation कर दिया, ठीक है। सो इंक्रीज इन डिमांड में ये तीन पॉइंट्स आते हैं, इन्हें हम समझ लेते हैं। पहला है increase in supply of money. तो देखो, जब मार्केट में मनी का सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, मतलब कि मार्केट में अब बहुत लोग अमीर बनते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं, तो अब वो लोग बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं तो भाई जाहिर सी बात है कि वो लोग उतना सारा सामान भी मांगेंगे। जब कोई पैसे कमाने लगता है, मोबाइल चाहिए, गाड़ी चाहिए, तो भाई मतलब उनकी डिमांड बढ़ती जाती है। तो वही बात हो गई, डिमांड बढ़ रही है तो प्राइस तो हाई होगा ही। मैंने अभी समझाया ना, किसी भी चीज़ का डिमांड जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तो क्या करा जाता है, प्राइस बढ़ा दिया जाता है। प्राइस बढ़ा दिया मतलब inflation हो गया। दूसरा देखो, इंक्रीज इन पब्लिक एक्सपेंडिचर। अब गवर्नमेंट क्या करती है, कभी कभार गवर्नमेंट हमारे देश के लिए खर्चा करती है, कभी कभार नहीं सॉरी, गवर्नमेंट भी हमारे देश के लिए खर्चा करती रहती है, बहुत कुछ बनवाती है, जैसे कि हॉस्पिटल हो गया, रोड हो गया, ये सब गवर्नमेंट बनवाती है। तो जब गवर्नमेंट बनवाती है तो क्या कर, क्या होता है पता है, हमारे मार्केट में फिर से मनी का जो सप्लाई है वो बढ़ जाता है। वो कैसे? अब भाई गवर्नमेंट कोई सामान बनवा रही है, मतलब रोड बनवा रही है या फिर कुछ भी बनवा रही है, तो गवर्नमेंट पैसे भी तो देगी ना। तो जब वो लोग पैसे देते हैं तो हमारे मार्केट में मनी का सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगेन मनी का सप्लाई बढ़ गया, लोग अमीर हो गए, लोग अमीर हो गए, वो लोग चीज़ों की डिमांड करेंगे, चीज़ों की डिमांड करेंगे तो उनकी प्राइस बढ़ा दी जाएगी, यानी कि inflation हो जाएगा। तीसरा है ओवर पॉपुलेशन। अब देखो, हमारे देश में इतना ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रहा है कि हम लोग क्या ही कहें। अब उतना सारा सामान तो हमारे पास है नहीं कि हम सभी को भर भर के दें, ठीक है। जैसे कि सोना, अब हमारे देश में इतने सारे लोग हैं और सोना की प्राइस अगर हम दस रुपये किलो कर दें, किलो सॉरी <laughs> किलो नहीं होता है वो, कैरेट होता है, समझ लो ना कि दस रुपये का सोना कर दिया जाए तो भाई पूरे देश की जनता कूद पड़ेगी, लेकिन हम ऐसा कर नहीं सकते। हमारे जो देश की पॉपुलेशन है वो बहुत हाई है, तो हम क्या करते हैं पता है, प्राइस हाई रखते हैं ताकि सब लोग उसको ख़रीद ना पाएँ और वो बचा रहे। जैसे कि सोना, सोना ऑलरेडी बहुत कम है, हमारे देश में बहुत कम पाया जाता है, इसलिए उसकी प्राइस बहुत हाई रखी गई है कि सब लोग उसे ना खरीद पाएँ और वो बचा रहे हैं, बचा रहे। तो उसको बचाने के लिए उसका जो प्राइस है बहुत हाई रखा गया है, यानी कि inflation करा गया है। दूसरा है देखो इंक्रीज इन प्रोडक्शन कॉस्ट। अब किसी भी चीज़ को बनाने में जो खर्चा आता है उसको हम प्रोडक्शन कॉस्ट कहते हैं। किसी भी चीज़ का जब आप प्रोडक्शन कर रहे हो तो प्रोडक्शन करते टाइम आपको जो खर्चा होता है उसे हम प्रोडक्शन कॉस्ट कहते हैं। अब समझ लो प्रोडक्शन कॉस्ट ही बढ़ गया तो inflation होगा ही होगा। जैसे कि मैं एक पेन बनाती हूँ और उसमें जो इंक डाली जाती है उसकी प्राइस बढ़ गई, तो मैं क्या करूँगी, जो पेन पहले मैं पाँच की बेचती थी, अब भाई इंक का दाम बढ़ गया तो मैं उसे दस में बेचूँगी। तो देखो ये मेरा भाई प्रोडक्शन का कॉस्ट बढ़ गया ना। मैं प्रोडक्शन पहले पाँच रुपये में ही कर पाती थी, लेकिन अब प्रोडक्शन करने में मुझे दस रुपये का खर्चा आ रहा है। पाँच रुपये का प्लास्टिक और बाद में पाँच रुपये का इंक, सबको मिला के दस रुपये का खर्चा आ रहा है। फिर थोड़ा प्रॉफिट ऐड करेंगे और फिर सामान बेचेंगे। तो प्रोडक्शन कॉस्ट के बढ़ने की वजह से भी महँगाई बढ़ती है, यानी कि inflation होता है। थर्ड है अदर रीज़न। अब देखो अदर रीज़न, और भी बहुत सारे रीज़न होते हैं महँगाई बढ़ने के। पहला है टैक्सेशन पॉलिसी। अगर हमारी जो गवर्नमेंट है ज़्यादा टैक्स लगाने लगे किसी भी चीज़ पे तो जाहिर सी बात है वो चीज़ महँगी हो जाएगी, यानी inflation हो जाएगा। दूसरा है increase in price of import. जो हम चीज़ें दूसरे देशों से मंगा रहे हैं, अगर वो चीज़ों का प्राइस दूसरे देश में ही महँगा हो गया तो वो हमारे देश में भी महँगा हो गया, महँगा हो जाएगा। जैसे कि पेट्रोल, पेट्रोल हम दूसरे देश से मंगवाते हैं, अब समझ लो वहाँ पर पेट्रोल महँगा हो जाएगा तो भाई यहाँ पर इंडिया में भी महँगा हो जाएगा। तीसरा है स्कैरसिटी। अगर किसी चीज़ की कमी है ना तो हम हमेशा उसका जो प्राइस है हाई ही रखते हैं। जैसे कि गोल्ड, अगर हम इंडिया में देखें तो गोल्ड की बहुत कमी है, गोल्ड उतना नहीं पाया जाता है, सो हमने उसकी प्राइस क्या कर रखी है, हाई कर रखी है। समझे? तो इसे कहते हैं कॉजेस ऑफ inflation. इतने सारे ज़रिए होते हैं महँगाई बढ़ने के। क्लियर है सब कुछ? I hope आपको क्लियर होगा।
ओहो, बस chapter finish. So thank you so much for watching the video. I hope you are clear now. If you like the video then press that like button, and अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है so make sure you subscribe this channel. We are going to rock in future. Okay, so thank you so much. मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, जो।